आदरणीय बंधुओं, माताओं और मेरी प्यारी बहनों, राधे राधे। आपका हमारे इस YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको गणेश जी की कहानी सुनाऊँगी। हम सब जानते हैं गणेश जी हमारे वो देवता हैं जिनकी पूजा किसी भी कार्य की शुरुआत से पहले की जाती है। चाहे वो गृह प्रवेश हो, बच्चे का मुंडन हो, विवाह शादी हो या कोई भी शुभ कार्य। यहाँ तक कि जब हम किसी भी व्रत या त्योहार की कथा कहते या सुनते हैं तो उसमें भी गणेश जी की कथा सुनने का विधान है। यदि हम किसी भी व्रत या त्योहार की कथा सुनने के बाद गणेश जी की कहानी न सुने तो उस व्रत या त्योहार की कहानी का कोई भी फल नहीं रहता। इसलिए कोई भी कथा सुनने के बाद गणेश जी की कहानी अवश्य सुने। तो आओ हम सुनते हैं गणेश जी की कहानी। एक बार एक छोटा सा बच्चा हाथ में थोड़े से चावल और कटोरी में थोड़ा सा दूध लेकर गाँव में घूम रहा था और सबसे ये कह रहा था कि इस दूध और चावल की खीर बना दो। लेकिन किसी ने भी उसकी बात नहीं सुनी। सब उसका मज़ाक बना रहे थे और कह रहे थे कि इतने से दूध और चावल की भी कोई खीर बनती है। हमारे पास समय नहीं है इतने से दूध चावल की खीर बनाने का। एक गरीब बुढ़िया माई काफ़ी देर से ये सब देख रही थी। उसने उस बच्चे को अपने पास बुलाया और पूछा, क्या बात है? बच्चे ने कहा, माँ, मैं इस दूध और चावल की खीर बनवाना चाहता हूँ, लेकिन कोई भी बनाकर नहीं दे रहा। बुढ़िया माई ने कहा, ला, मैं बना देती हूँ। ऐसा कहकर बुढ़िया माई ने आग जलाई और उस पर छोटा सा बर्तन रखने लगी। तभी बच्चा बोला, माँ, बड़ा बर्तन रख। बुढ़िया माई ने कहा, क्यों मज़ाक करता है बेटा? इतना सा तो दूध है, पर वो बच्चा माना नहीं। जब बुढ़िया माई ने बड़ा बर्तन रखा और जैसे ही कटोरी का दूध बड़े बर्तन में डाला, बर्तन दूध से भर गया। बुढ़िया माई हैरान रह गई। चावल डालते ही वो भी बढ़ गए। बुढ़िया माई खुशी खुशी खीर बनाने लगी। उस बच्चे ने कहा, माँ, जब तक खीर बनकर तैयार होती है, मैं बाहर जाकर आता हूँ। बच्चा बाहर चला गया। बुढ़िया माई खीर बनाने में जुट गई। खीर बनकर तैयार हो गई, पर बच्चा अभी तक वापस नहीं आया। खीर को देखकर बुढ़िया माई के मन में खीर खाने की इच्छा हो गई। उसने क्या किया? एक कटोरी में खीर डाली और दरवाजे की ओट में बैठ गई और बोली, जय गणेश जी महाराज, भोग लगाओ। और ऐसा कहकर बुढ़िया माई ने खीर खा ली। थोड़ी देर में वह बालक वापस आया तो बुढ़िया माई ने कहा, ले बेटा, खीर बन गई है, तू खा ले तो मैं खाऊं। वो बालक बोला, माँ, मैंने तो खीर उसी समय खा ली जब तूने गणेश जी का नाम लेकर भोग लगाया और खीर को खा लिया।
बुढ़िया माई को झट से समझ आ गया कि ये कोई साधारण बालक नहीं है, ये तो गणेश जी हैं। बुढ़िया माई उस बालक के पैरों में पड़ गई और माफ़ी मांगने लगी। बालक के रूप में आए गणेश जी बोले कि मैं तो तभी खुश हो गया था जब तुमने खीर बनाने का मेरा कार्य किया था और अब मैं तुमसे खुश हूँ। और जाते जाते गणेश जी उस बुढ़िया माई को खूब अन्न धन दे गए। गणेश जी महाराज जैसा अन्न धन का भंडार उस बुढ़िया माई को दिया, वैसा सबको देना। इस कथा को सुनने वालों को, सुनाने वालों को और जिस जिसने ये कथा सुनते हुए बीच बीच में हुंकारा भरा है, सबको देना। बोलो गणेश जी महाराज की जय। गणेश जी की कथा पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकॉन को प्रेस करना ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलना। गणेश जी आपके अन्न और धन के भंडार भरपूर करे। राधे राधे।